देहरादून में एफआरआई यानी कि इंडिया फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट देश का वह संस्थान जो देश में पेड़ों की प्रजातियों को बचाने के लिए और सुरक्षित रखने के लिए तरह तरह के शोध करता है और नए नए तरीकों को ईजाद करता है। आपको बता दें वहां पर आजकल चंदन तस्करों की बुरी नजर पड़ गई है। जी हां, अब ये जगह भी लकड़ी तस्करों से सुरक्षित नहीं रही। आपको बता दें कि मामला जब उजागर हुआ तो आनन फानन में वन विभाग भी हरकत में आया। वन विभाग ने पुलिस में एक लिखित शिकायत दी। वहीं विभाग की शिकायत के आधार पर कैंट थाने में मुकदमा दर्ज कर पुलिस ने जांच पड़ताल शुरू कर दी। हालांकि अभी तक के प्रारंभिक इन्वेस्टिगेशन के अनुसार वन विभाग और पुलिस को एफआरआई कैंपस के अंदर ही किसी कर्मचारी पर शक किया जा रहा है। खास बात यह है कि एफआरआई में चंदन के पेड़ों को काटने का मामला पहला नहीं है, इससे पहले भी यहाँ ऐसी कई घटनाएं सामने आ चुकी हैं, लेकिन इसके बावजूद भी लकड़ी कटान का मामला रुका नहीं है। जिस एफआरआई कैंपस के अंदर उनकी इजाजत के बिना परिंदा भी पर नहीं मार सकता, ऐसे सुरक्षित स्थान पर आखिर कौन सा तस्कर है जो दुर्लभ और प्रतिबंधित प्रजाति के पेड़ों का कटान कर तस्करी कर रहा है। देहरादून एसएसपी दिलीप सिंह कुंवर का साफ तौर पर मानना है कि सीसीटीवी से लैस कैंपस और सभी प्रवेश द्वारों पर 24 घंटे सिक्योरिटी लगी है। वहां कैसे कोई बाहर का आदमी घुसकर चंदन के पेड़ों को काटकर तस्करी कर सकता है। देहरादून से राहुल सिंह रावत की रिपोर्ट।
वन विभाग ने एक तहरीर दी कि उनके जो मेन बिल्डिंग है उसके पास में ही 3-4 चंदन के पेड़ थे, जिसमें एक चंदन के पेड़ को काट करके लोगों ने चोरों ने चोरी कर लिया। इसमें हमने तहकीकात कर ली है और कोतवाली गढ़ी कैंट इसमें जांच कर रहे हैं, के लेवल पर जांच चल रहा है। इनके जितने भी गेट हैं वो गेट पर उनके चौकीदार हैं, 24 आवर्स के गेट चौकीदार आते हैं, इनके अंदर सीसीटीवी भी है। तो हम उन सारे फैक्ट्स को एज ए साक्ष्य के रूप में ले रहे हैं।